Hello everyone, greetings from Dr Rashmi's homoeopathy. Friends, आज की इस वीडियो में मैं आपसे Homeopathic Medicine Bacillinum के बारे में बात करूंगी। Bacillinum एक नोसोड है और ये बनाया जाता है डिजीज्ड पार्ट्स ऑफ लंग से। मतलब टीबी ऑफ लंग अगर हुआ है तो वहाँ के टिश्यूज़ को लेकर उसको पोटेंटाइज करके ये Homeopathic Medicine बनाई जाती है। होम्योपैथी में नोसोड का मतलब होता है किसी भी डिजीज पार्ट से लेकर अगर कोई मेडिसिन बनाई जाती है तो उसको हम नोसोड कहते हैं। तो नोसोड जिसको डॉक्टर बर्नेट ने, आ, होम्योपैथी में इंट्रोड्यूस किया था, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और यूज़ होता है हर तरह की क्रॉनिक कंडीशन में। क्रॉनिक मतलब बहुत पुरानी से पुरानी समस्या में ये काम आने वाली दवा है। इसका जो प्रयोग होता है, क्योंकि ये ट्यूबरकुलस लंग से बनाई जाता है तो सबसे ज़्यादा प्रयोग इसका होता है टीबी के इलाज में। ये डॉक्टर बर्नेट ने टीबी के लिए इस दवा का बहुत अच्छी तरह से प्रयोग किया था और इसको यूज़ किया जाता है अगर इनिशियल सिम्टम्स ऑफ टीबी अगर देखने को मिल रहे हैं, मतलब शाम को खांसी आती है, हल्का बुखार आता है और ये खांसी लगातार चलती रहती है, रुकती नहीं है, दस दिन पंद्रह दिन बीस दिन से लगातार आपको खांसी आ रही है, खांसी में बलगम आ रहा है जो कि येलोइश कलर का हो सकता है और बहुत ज़्यादा रात में आपको पसीना आता है। अगर ऐसे सिम्टम्स देखने को मिलते हैं तो वहाँ पर Bacillinum दवा का प्रयोग किया जा सकता है। इसके अलावा ये दवा यूज़ की जाती है ओल्ड एज के हर एक रेस्पिरेटरी कंडीशन में, मतलब बुजुर्ग के अंदर अगर, अ, कुछ समस्या है जो लंग से रिलेटेड है, मतलब बहुत ज़्यादा उनको खांसी आती है, उनको एक धसका सा लगता है, सफोकेशन सा होता है शाम को, जैसे लगता है कि वो सांस नहीं ले पाएंगे और कफ करते हैं, कफ जो होती है वो अंदर ही खड़खड़ करती रहती है, वो बाहर को नहीं निकल पाती है। रात के समय उनको बहुत ज़्यादा तकलीफ बढ़ जाती है और अर्ली मॉर्निंग तक वो खांसी करते रहते हैं। तो ऐसे लोगों के अंदर जिसके अंदर बहुत ही पुरानी, अ, फेफड़े की समस्या है, फेफड़ा बहुत ज़्यादा, अ, जो है कमज़ोर हो चुका है, वहाँ पर बलगम निकाल नहीं पाते हैं कोशिश करने के बाद भी, क्योंकि ब्लड का सर्कुलेशन, अ, लंग्स में कम हो गया है। तो बुज़ुर्गों के अंदर जिनको बहुत पुरानी समस्या है लंग्स की, खांसी की समस्या है, अ, सांस लेने में समस्या होती है, दमा की समस्या है, बलगम नहीं निकल पाता है, इसकी समस्या है, कंजेशन बहुत ज़्यादा रहती है और सांस फूलने लगता है जैसे ही कुछ काम करते हैं, तो ऐसी सारी समस्याओं में ये दवा का प्रयोग किया जा सकता है। तो फ्रेंड्स, ये जो दवा होती है वो कोई बहुत छोटी-मोटी कंडीशन के लिए नहीं ली जाती है। अगर कोई परेशानी है जो कि सालों से चलती चली आ रही है, वहाँ पर इस दवा का प्रयोग किया जाना चाहिए। तो हर एक नोसोड जो होते हैं वो हमेशा क्रॉनिक कंडीशंस के लिए अच्छे होते हैं, एक्सेप्ट फ्यू नोसोड्स होते हैं जिसको आप अक्यूट कंडीशंस में भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि इन्फ्लुएंजाइनम जो मेडिसिन होती है उसको अक्यूट कंडीशन में यूज़ किया जाता है। Bacillinum को हम यूज़ करते हैं अगर पुरानी पुरानी समस्या है, बहुत समय से सही नहीं हो रही है, सही होती है फिर से रुक जाती है, तो ऐसी सारी कंडीशन में हम Bacillinum को यूज़ कर सकते हैं।
अगला जो सिम्टम जहाँ पर bacillinum यूज़ होता है वो है स्किन कंडीशन। मैं पर्सनली bacillinum को बहुत सारे स्किन कंडीशंस में यूज़ करती हूँ और सबसे पहला पॉइंट जहाँ पर bacillinum बहुत अच्छे रिजल्ट देता है वो है रिंग वॉर्म। अगर आपको दाद खाज खुजली की समस्या है, चाहे वो बॉडी के किसी भी पार्ट में हो और चाहे वो प्राइवेट पार्ट्स में भी हो, चाहे जितना साइज़ हो, लेकिन रिंग वॉर्म अगर है और वो बार बार आपको होते रहते हैं तो वहाँ पर bacillinum यूज़ होती है। bacillinum का यूज़ किया जाता है अगर रिंग वॉर्म होते हैं, ठीक हो जाते हैं, फिर से हो जाते हैं, वहाँ पर भी bacillinum का अच्छा प्रयोग है। इसके अलावा bacillinum को यूज़ किया जाता है पिट्रियासिस वर्सिकलर के केस में, जिसको हम साधारण भाषा में सेहुआ बोलते हैं, जिसके लिए मैंने सेपरेट वीडियो भी बनाई है, वहाँ पे भी मैंने bacillinum के बारे में बताया है। तो अगर आपको सेहुआ है, चाहे वो बारिश के मौसम में हो जाता है या छोटे बच्चों के अंदर जो हाइजीन बहुत अच्छे से मेंटेन नहीं कर पाते हैं और उनको चेहरे पर सेहुआ हो जाता है और चेहरा काफ़ी ज़्यादा डिसकलर्ड लगता है, लाइट कलर का हो जाता है, वो स्पॉट और फेस देखने में बहुत ज़्यादा ऑड सा लगता है, थोड़ा ख़राब सा लगता है, तो बच्चों के केस में सेहुआ है या बड़ों के केस में सेहुआ की समस्या में, यानी पिट्रियासिस वर्सिकलर के केस में ये दवा बहुत अच्छा काम करती है। एक और कंडीशन है जहाँ पर इस दवा का बहुत अच्छा प्रयोग है, वो है सोरियासिस। अगर सोरियासिस का केस है, क्योंकि psoriasis is always a chronic condition, और वहाँ पर अगर बहुत ज़्यादा खारिश की समस्या बनती है या बार बार सोरियासिस हो जाता है, क्योंकि सोरियासिस एक ऑटोइम्यून डिसऑर्डर है, कई बार ऐसा होता है कि सोरियासिस पूरी तरह ठीक हुआ वो लगता है, लेकिन फिर एक साल के बाद, दो साल के बाद वो उभर आता है। तो ये टेंडेंसी अगर रहती है तो सोरियासिस के केस में हम bacillinum को यूज़ कर सकते हैं as a inter current remedy. मतलब नॉर्मल जो दवाइयाँ आपकी चल रही हैं वो आप लेते रहेंगे, लेकिन अगर उन दवाइयों का असर थोड़ा कम होता हुआ लगता है तो इस दवा को उनके बीच में एक इंटरवल में दिया जा सकता है। तो bacillinum रिंगवॉर्म के केस में और पिट्रियासिस के केस में, सोरियासिस के केस में बहुत अच्छी तरह से यूज़ की जा सकती है। इसके अलावा जो bacillinum दवा होती है वो यूज़ की जाती है अगर आपके जो ग्लैंड्स हैं उसमें टेंडरनेस हो गई है, आप आपके जो गले के ग्लैंड्स हैं या आपके जो ग्रोइन के ग्लैंड्स हैं उसको छूने पे आपको थोड़ा सा लगता है कि दर्द हो रहा है, सेंसिटिव लगते हैं, ये टेंडर लगते हैं, उन सारी दवाओं में, उन सारी कंडीशन में इस दवा का प्रयोग किया जा सकता है। अब मैं आपको बताने वाली हूँ एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो पेशेंट्स कई बार करते हैं, क्योंकि हमारी बुक्स में भी, लिटरेचर में भी और अगर आप गूगल करेंगे तो वहाँ पे भी bacillinum और ट्यूबरकुलिनम को एक साथ ही बताया जाता है, लेकिन जो bacillinum होता है, जो ट्यूबरकुलिनम होता है, इसमें डिफरेंस होता है। ट्यूबरकुलिनम जो होती है एक लॉन्ग एक्टिंग दवा होती है, एक कॉन्स्टिट्यूशनल बेसिस पर दी जाने वाली दवा होती है, जिसको आपको पूरा आपका फिजिकल मेकअप जो पेशेंट का होता है सब कुछ लेकर के उसका मेंटल एस्पेक्ट क्या है, फिजिकल एस्पेक्ट क्या है, सब चीज़ पे लेकर इसको दवा को दिया जाता है। लेकिन bacillinum एक ऐसी दवा है जिसको आप सिर्फ फिजिकल सिम्टम्स पे दे सकते हैं। अगर दाद है तब आप दे सकते हैं, अगर खांसी की समस्या इस तरह से देखने को मिल रही है तब आप दे सकते हैं। तो पूरा कॉन्स्टिट्यूशनल बेसिस बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, bacillinum को हम ऐसे भी प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। तो ट्यूबरकुलिनम और bacillinum क्योंकि सोर्स दोनों का एक ही है, लेकिन प्रूविंग करने के बाद इसके सिम्टम्स अलग अलग आए थे, तो इस दवा का जो असर है, जो फिजिकल एस्पेक्ट है, इन दोनों का दवाओं का अलग है।
अब हम बात करते हैं इन दवाओं को कैसे लेना है। तो bacillinum दवा का लेने का तरीका होता है कि आपको इसका हाई पोटेंसी लेना है, 200 पोटेंसी या 1 एम पोटेंसी लिया जा सकता है। यहाँ पर मेरे पास है ये bacillinum, bacillinum 200 है। आपको जो चीज़ें हैं ये फ्रंट कैमरे से शूट हो रही है वीडियो, तो आपको रिवर्स दिखेगा। ये this is a bacillinum 200 potency और इस दवा को आपको डायरेक्ट टंग पर चार बूंदें डालनी है और हर एक वीक में सिर्फ एक बार लेना है। इस दवा को क्योंकि नोसोड है तो बहुत जल्दी जल्दी रिपीट नहीं करना है और एक बार आपने दवा ले ली तो हफ्ते तक या कई बार ये दस दिन पंद्रह दिन तक इसका असर बना रहता है, तो बार बार रिपीट करने से इसका असर बढ़ता नहीं है, जो कि कई बार पेशेंट ऐसा करते हैं। तो नोसोड को हमेशा कम रिपीट करना और हाई पोटेंसी में लेना है और इस दवा को लेने से आपकी जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं काफ़ी हद तक बेटर हो जाती हैं। और इसके अलावा अगर आपको खांसी की समस्या लगातार बनी हुई है तो bacillinum के साथ एंटीमनी टार्टारिकम थर्टी पोटेंसी में लिया जा सकता है। तो फ्रेंड्स, ये सारी इन्फॉर्मेशन थी bacillinum के बारे में और उसके एस्पेक्ट्स के बारे में, और ये इन्फॉर्मेशन आप लोगों दूसरों के साथ भी शेयर कर सकते हैं। और अगर आप मेरा चैनल आप पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी शेयर कर लें। Wishing you very good health. Thanks for watching.